नमस्कार, हम सभी पर मा का आशिर्वान और बज्रंग बली जी की कृपा सदैव बनी रहें बदलाव इस ब्रह्मान का मानव जीवन का सबसे शाश्वत नियम है दिन और रात का होना, रित्वों का परिवर्तन, जीवन और मृत्यू सब इसी बदलाव का एक हिस्सा है इसी प्रकार मनुष्य जन्म से लेकर मृत्यू तक अनेक प्रकार के पड़ावों से गुजरता है दुख और सुख का अनुभव करता है और साथ ही ये अनुभव करता है इश्वरिय परमसत्ता का और इस इश्वरिय परमसत्ता का अनुभव करने के बाद वो इससे जुड़ने की प्रक्रिया में लग जाता है ताकि अपने जीवन को एक सकरात्मक बदलाव दे सके और इस इश्वरिय परमसत्ता से जुड़ने की ये जो प्रक्रिया है उस व्यक्ति के अंदर असाधारन बदलाफ पैदा कर देती है जिसके बारे में उस व्यक्ति को कई बार स्वेम भी ज्यान नहीं होता है कुछ ऐसे गोड़ उस व्यक्ति के अंदर पैदा हो जाते हैं, कुछ ऐसी देविय उर्जा है उस व्यक्ति के अंदर जो विक्सित हो जाती है कि समय समय पर कुछ इश्वरिय संकेत, कुछ इश्वरिय उर्जा उस व्यक्ति को मिलने लगती है, जो ये बताती है कि उसका प्रशन किया था तब भगवान ने उने बताया था कि ये वो स्वेम अपने भक्तों को ये संकेत पहुँचाते हैं ताकि उनके भक्त ये जान लें कि उनकी प्रार्थना स्विकार हो गई है और आने वाले शुप समय के बारे में उनके भक्तों को पता चल सके तो आज इस अंक में हम जानते हैं कुछ ऐसे नौ ईश्वरिय संकेत जो यदि आपको मिलते हैं तो आप समझिये कि आपके अच्छे दिन शुरू होने वाले हैं इन शुप संकेतों के बारे में ध्यान से सुनिएगा क्योंकि ये वो संकेत हैं जो आपको खास बनाते हैं इश्वर का प्रिये बनाते हैं तो जानते हैं सबसे पहला संकेत यदि आपको अपने सपने में भगवान के या किसी भी देवी देवता के दर्शन होते हैं तो ये एक बड़ा ही शुब संकेत है ये बताता है कि आप पर भगवान की कृपा होने वाली है और कोई भी संकट, कोई भी परिशानी जो आपके जीवन में है उससे बहुत जल्दी आपको छुटकारा मिलेगा यदि भगवान के दर्शन आपको आपके घर के अंदर सपने में दिखे तो इसका मतलब ये है कि आपके पूरे घर को भगवान का आशिरवात प्राप्त है और वो आपके पूरे घर की सुरक्षा कर रहे हैं इसके साथ ही अगर गहरी नीन में आपके अंदर ही स्वेम ही मंतरो चारण या भगवान का जाप चलने लगे और उसी मंत्रोचारण उसी जाप के दोरान आपकी आँख खुल जाए तो ये भी संकेत है कि आपकी तीव्र आध्यात्मिक उन्नती का और आपके उपर आपके इश्ट की कृपा का आप जानते हैं दूसरा संकेत पूजा करते समय यदि आपके दीपक की लौ स्वेम ही तेज हो जाएं ज्यादा प्रदिप्त हो जाएं और दीपक अच्छी तरह से चलने लगे तो ये भी एक बहुत ही शुब संकेत है दीपक की लौ में अगर आपको फूल बनता हुआ दिख रहा है उनकी आकरिती दिख रही है या भगवान का प्रतिबिम नजर आ रहा है तो ये भी इश्वरिय प्रसंता का उनके आशिरवात का संकेत ही है आपके लिए अब आते हैं तीसरे संकेत पर तीसरा संकेत है कि पूजा करते समय अगर आपके धूप या अगर बत्ती का धूआ भगवान की मूर्ती की तरफ जाने लगे और उसी दिशा में उठने लगे तो ये भी एक बहुत ही शुब संकेत है इसके अलावा अगर बिना धूप या अगर बत्ती जलाए हुए भी आपका घर खुश्बू से भर जाए आपको अपने चारों तरफ भीनी भीनी सुगंध मैसूस हो तो ये भी इश्वर ये कृपा का ही संकेत है कि आपकी पूजा आपकी प्रार्थना इश्वर स्विकार कर जानते हैं चोथा संकेत चोथा संकेत है कि अगर पूजा करते समय भगवान के चड़णों में अर्पित किया गया कोई भी फूल, भोग या भगवान को अर्पित कोई भी सामग्री आपकी ओर गिर जाती है तो भी आपको समझ लेना चाहिए कि भगवान ने आपकी पूजा स्विकार कर ली है और बहुत जल्दी आपकी मनुकामना पूर्ण होने वाली है पाच्वा संकेत जब आप बाहर जा रहे हूं और कोई भी छोटी कन्या या शिशु आपको देखकर बार-बार मुस्कुराए या छोटे बच्चे आपके घर के आंगन में खेलने के लिए आए तो ये भी इश्वर ये संकेत है कि आपका घर, आपका आंगन बहुत जल्दी खुशियों से महकने वाला है शेश कर ऐसे दमपत्ती जो निसंतान हैं उन्हें ये संकेत बताते हैं कि उनके आंगन में बहुत जल्दी बच्चों की किलकारियां गूजने वाली हैं चट्वा संकेत सुबह सवेरे घर से निकलते समय अगर आपको गौ माता के दर्शन हो जाएं या बच्चडे को दूद पिलाती गौ माता के दर्शन हो जाएं किसी साधु संथ के दर्शन हो किसी पवित्र आत्मा के किसी पुजारी के दर्शन हो और उनसे आपको आशिरवाद मिले तो यह बहुत उत्तम संकेत है और आपको समझ जाना चाहिए कि आपका आने वाला समय खुश्यों से भरा हुआ है अब जानते हैं सात्वा संकेत सुबह घर से निकलते ही दूद या दही से भरा हुआ बरतन या जल से भरा हुआ कोई पात्र अगर आपको दिख जाए फलो से भरा हुआ कोई पात्र आपको दिख जाए फलो से लदी कोई गाड़ी दिख जाए या कोई अन्यवेक्ती गुड़ या चीनी ले जाता हुआ वो आपको दिखे तो ये अत्यंत शुप संकेत है और बताता है कि आपके आने वाले समय में आपको बहुत सी खुशियां मिलने वाली है आठवा संकेत सुपह उठते के साथ ही जब आप पाउं अपना जमीन पर रखें और आपको जमीन पर पड़े हुए पैसे मिल जाएं तो ये एक बहुत ही श्रेष्ट संकेत है और आपके आने वाले समय में आपके आर्थिक लाब की तरफ संकेत करता है तो ये जो पैसे अगर आपको मिल रहे हैं तो इन्हें आप बिल्कुल खर्च ना करें और इनको संभाल कर रखें आपकी आने वाले जीवन में आपकी बहुत सारी बरकत बढ़ने वाली है नवा संकेत है कि अगर आपके घर में काले रंग की चीटियां समू में घूमती हुई नजर आएं या चावलों के बरतन में से चीटिया निकलें काली चीटी मुँ में चावल का दाना ले जाते हुए दिखाई दे घर की छट से चीटिया निकलती हुई दिखाई दे तो ये भी ईश्वरिय कृपा के ही एक संकेत है और आपके आने वाले समय में भौतिक और आर्थिक उन्नती की तरफ इशारा करते हैं तो ये है वो नौ संकेत जो कभी भी आपको अपने जीवन में अगर दिखते हैं तो आपको समझ लेना चाहिए कि आपके अच्छे दिन अब शुरू होने वाले हैं तो ऐसे समय में अपने ईश्वर का अपने इश्ट का धन्यवाद करना चाहिए और भगवान की भक्ती में अ कि आज का ये अंक आपकी साधना में और महराज जी की भक्ती में सहायक सिद होगा इसी प्रास्टना के साथ मिलते हैं अगले अंक में तब तक के लिए जै बाबा की अझी होगािं आपकी होगादिने की आपकी में